हलो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल वचन आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे पाएं ड्रेंडरप से छुटकारा सिर्फ दो दिनों में आईए जान लेते हैं असरदार उपाई जैसे जैसे मोसम में चेंजस होना शुरू होता है वैसे ही हमारे बालों में रूसी होना मिंसे ड्रेंडरप की समस्या बढ़ने लगती है आपके स्केल्प की तुचा के छोटे-छोटे टुकडे जिसको हम डेंडरप कहते हैं, आपके बालों से जूड़ी कई परेशानियों का सबब हो सकता है। बालों में डेंडरप होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि ओईली हेर्स, हेर इंफेक्शन, बालों की सफाई ना करना, तुचा से सम्मंदित बिमारी होना, आदी। आज की वीडियो में मैं आपको हेर डेंडरप से छुटकारा पाने की कुछ असरदार उपाई बताऊंगी, इसके लिए आपको हमारी वीडियो को अंत तक देखना होगा। जान लेते हैं इन उपाईों के बारे में, पहला उपाई निम्बू, निम्बू में कई ऐसे गुण होते हैं जो तुचा की सफाई से लेकर वजन खटाने तक के लिए असरदार होते हैं, इसके लिए आप सबसे पहले एक निम्बू करस निकाल लीजिए और अपने बालों क को गिला कर अपने स्केल्प पर अच्छी तरह से लगाई और पांच मिनट तक लगा कर रखिए, पांच मिनट बाद आप अपने हेर को वाश कर लीजिए, ऐसा हपते में दो बार करने से आपके बालों से डेनरब दूर हो जाएगा, निम्बू में सिट्रिक असीड होता है, जो एक अच्छा क्लिंजर है, उपाई नमबर दो मेथी, मेथी दाना में एमिनो एसीड और प्रोटीन भरबूर मातरा में होता है, जो बालों को स्वस्त बनाने में सहायक होता है, इसका यूज करने से बाल जडों से मजबूत होते हैं और स्केल्प से रूसी तूर हो जाती है, इसके लिए आप सबसे पहले एक बाउल में मेथी लीजिए और उसमें पानी मिला कर भी गो दीजिए, जब मेथी अच्छे से गल जाए तो उसे पेश्ट बना लीजिए और अपने बालों की जडों में अच्छे से लगा लीजिए, और आधी गंडे बाद किसी हर्वल शैंपू से हेर वाश कर लीजिए, ऐसा करने से बालों से ना सिर्फ डेंडरब दूर होता है, बल्कि उनकी अच्छी कंडिशनिंग भी होती है, तीसरा उपाई बेकिंग सोडा, इस पेस्ट को बनाने के लिए आप सबसे पहले एक चमच बेकिंग पाउडर लीजिए, और थोड़ा मात्रा में पानी मिला लीजिए, और बालों की जड़ों में लगाईए, इसको तीन मिनट तक लगे रहने दीजिए, और तीन मिनट बाद अपने बालों को वाश कर लीजिए, बेकिंग सोडा बालों की गंदिगी को साफ करता है, और साथ ही बालों से क्यामिकल का असर भी खत्म करता है ऐसा हपते में एक दो बार करने से ही पालो का डेंडरप दूर हो जाएगा तो दोस्तों ये थी हमारे आज की वीडियो उमीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई है तो प्ले